मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे इस चैनल NEXT AIM पर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Uttarakhand के अंतर्गत पे जो भी जीके है, यदि आप Uttarakhand के अंतर्गत पे रहते हैं, uksssc या ukpsc की तैयारी करते हैं तो उसके लिए ये टॉपिक क्या हो जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत पे हमने ग्यारह जो भूमि बंदोबस्त हुआ और स्वतंत्र भारत का जो पहला भूमि बंदोबस्त हुआ उन्नीस सौ साठ से लेकर चौंसठ के बीच में जो हुआ था उसके बारे में एक एक करके रिलेट कर दिया गया था। उस टाइम पर अधिकारी कौन थे, किसके कार्यकाल के अंतर्गत पर हुआ था, यह हमने जानने की कोशिश की। ये रहा प्यारा Uttarakhand. इसी Uttarakhand के बारे में हमें क्या करनी होती है, तैयारी करनी होती है। इसी Uttarakhand के बारे में हमें जानना होता है। Uttarakhand के मैप का जो आकार ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसका आकार आयताकार है। बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में से पूरे भारत का क्षेत्रफल है, उसमें से Uttarakhand का क्षेत्रफल है तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। ठीक है, पूर्व से लेकर पश्चिम तक तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर और नॉर्थ से लेकर साउथ तक इसकी जो टोटल दूरी है कितना है, तीन सौ बीस किलोमीटर है। Uttarakhand के अंतर्गत पे दो मंडल है, कुमाऊं मंडल तथा गढ़वाल मंडल। अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो वहाँ पर कितने मंडल हैं, अठारह मंडल तथा सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर बांटी गई है। लेकिन Uttarakhand के अंतर्गत पे कितने मंडल हैं, दो मंडल हैं, कुमाऊं मंडल तथा गढ़वाल मंडल। कुमाऊं के अंतर्गत पर छः जिले तथा गढ़वाल के अंतर्गत पे क्या है, सात जिले यहाँ पर रिलेट किया गया है। उत्तर प्रदेश की बात हमने इसलिए की क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत से क्या किया गया था, नौ नवंबर दो हज़ार को उत्तरांचल का गठन किया गया था। उत्तरांचल, उत्तरांचल के अंतर्गत के जो तेरह पर्वतीय डिस्ट्रिक्ट थे उनको काट कर क्या कर दिया गया था, उत्तर प्रदेश से काट कर, उत्तर, सॉरी, उत्तर प्रदेश के जो तेरह पर्वतीय डिस्ट्रिक्ट थे उनको काट कर क्या कर दिया गया था, Uttarakhand एक अलग राज्य बना दिया गया था। कब बनाया दिया गया था, अब कंप्लीट रूप से जैसे कि मैंने कहा कि नौ नवंबर दो हज़ार को इसका नाम उत्तरांचल रखा गया, लेकिन फर्स्ट जनवरी दो हज़ार सात में उत्तरांचल से इसका नाम क्या कर दिया गया, Uttarakhand कर दिया गया। ठीक है, और इसी के अंतर्गत की बात करें, जैसे हम आगे आगे क्या करेंगे कि आपके लिए जो भी क्वेश्चन रिलेट करेंगे, कोई भी बेसिक सी जानकारी हम आपको इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि ताकि आप जो भी टॉपिक हमारे द्वारा डेली आपके लिए प्रोवाइड किया जा रहा है उसको आप आसान शब्दों से समझ सकें। न्यू बिगनर जुड़ रहे हैं तो इससे पहले कि हम अपने कंटेंट की ओर ज़्यादा आगे बढ़े, आप हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए तथा कमेंट के माध्यम से आप हमें सजेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। और Uttarakhand का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट चमोली है, सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, चंपावत हो गया। चमोली गढ़वाल मंडल के अंतर्गत पर स्थित है और चंपावत कहाँ पर स्थित है, कुमाऊं के अंतर्गत पर स्थित है। Uttarakhand की दो कैपिटलें हैं, एक देहरादून हो गया, दूसरा कौन सा हो गया, गैरसैंण हो गया। देहरादून के अंतर्गत की बात करें तो ग्रीष्मकालीन कैपिटल है। अगर इसी के अंतर्गत की गैरसैंण है ग्रीष्मकालीन, माफ कीजिएगा, जो देहरादून है शीतकालीन कैपिटल है और गैरसैंण क्या है, ग्रीष्मकालीन कैपिटल है। गैरसैंण कहाँ पर पड़ता है, एक विकासखंड है चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पर गैरसैंण पड़ता है। वैसे वैसे आगे जो भी क्वेश्चन है रिलेट होगी और बेसिक सी जानकारी हम आपको टॉपिक के साथ में डेली प्रोवाइड करते हैं। बात करेंगे Uttarakhand के अंतर्गत में भूमि बंदोबस्त, जैसे कि हमारे द्वारा क्या किया गया था, जितने बारह ग्यारह भूमि बंदोबस्त हुए थे स्वतंत्र भारत का उन्नीस सौ साठ चौंसठ में जो भूमि बंदोबस्त हुआ था उसके बारे में हमने डीपली डिस्कस कर दिया था। अब इस प्रकार से कुछ क्वेश्चन रिलेट हो जाएंगी। राज्य के अंतर्गत पे जैसे कहा गया है कि दो हज़ार सोलह सत्रह के अंतर्गत जो डाटा प्रोवाइड किया गया है, राज्य के राज्य में कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल, ठीक, क्या कहना है, 2016 और 17 के अंतर्गत की बात करें तो कितना है, उनसठ लाख बयानवे हज़ार छः सौ चार वर्ग किलोमीटर के है राज्य के अंतर्गत में कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल कितना है, उनसठ लाख बयानवे हज़ार छः सौ चार वर्ग किलोमीटर के है राज्य के अंतर्गत में कुल प्रतिवेदित प्रतिवेदित क्षेत्रफल है जो 2016 और 17 की बात यहाँ पर की जा रही है। ठीक है, समझ गए होंगे। अब आगे बात करेंगे, यहाँ पर नया है राज्य के कुल प्रतिवेद प्रतिवेदित क्षेत्रफल में वन का क्षेत्रफल कितना है, 2016 तथा 17 के अंतर्गत की बात कर रहा है कि तिरसठ दशमलव फोर जीरो, ठीक है, सिक्सटी एट थर्ड तिरसठ दशमलव फोर जीरो परसेंट है। अगर हेक्टेयर की बात करें तो इसके अंतर्गत पे कितना है, सैंतीस लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ तिरपन हेक्टेयर, कितना है, सैंतीस लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ तिरपन हेक्टेयर के अंतर्गत पे क्या है टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो सिक्सटी एट थर्ड तिरसठ दशमलव चालीस वर्ग किलोमीटर, सॉरी तिरसठ दशमलव चालीस परसेंट के है राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल के अंतर्गत पे वन क्षेत्र स्थित है। 2016 और 17 के अंतर्गत की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। आगे का क्वेश्चन यहाँ पर रिलेट कर सकता है, राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र में स्थायी चरागाह क्षेत्र कितना है, 2016-17 के अंतर्गत की बात करें तो कितना हो गया, एक लाख बयानबे हज़ार पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। देखिए इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख ऐसे करके याद किया जाता है इसको। थोड़े से डाटा रफली डाटा होते हैं, बहुत बड़े से डाटा होती है और कैसे काउंट किया जाता है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तो कितना हो गया एक लाख बयानबे हज़ार पचहत्तर हेक्टेयर के अंतर्गत पर टोटल कितना परसेंट हो गया three point two zero nine राज्य के कुल प्रतिवे प्रतिवेदित क्षेत्रफल में क्या है स्थायी चरागाह क्षेत्र। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या कर सकता है, एग्जामिनर रिलेट कर सकता है। आगे बात करेंगे राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में अन्य वृक्ष झाड़ियों व बागों से का जो भी क्षेत्रफल है कितना है, अगर इसकी बात करें तो six point four six percent यहाँ पर स्थित है। तो अगर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया तीन लाख सतासी हज़ार एक सौ छिहत्तर हेक्टेयर, कितना हो गया तीन लाख सतासी हज़ार एक सौ छिहत्तर हेक्टेयर क्या हो गया राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में अन्य वृक्ष झाड़ियों तथा बागों बागों का क्या होगा यहाँ पर जो भी स्थित है, ठीक है, युक्त बागों से युक्त जो क्षेत्रफल कितना है six point four six percent. बार बार रिवीजन करने का टारगेट यही है कि आपको इस वीडियो के साथ में कंप्लीटली रूप से याद हो जाए। और आप क्या कर सकते हैं, पेन कॉपी लेकर नोट डाउन भी कर सकते हैं ताकि एग्जाम के टाइम पर आपको कोई भी प्रिपरेशन करने में क्या हो दिक्कत का सामना न करना पड़े। आप आराम से क्या कर सकते हैं, इस नोट्स को उठाकर पढ़ सकते हैं। आगे बात करेंगे राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में उसर व खेती के अयोग्य क्षेत्रफल 2016-17 के अंतर्गत की बात करें तो एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन रिलेट कर सकते हैं। राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र में उसर व खेती के अयोग्य क्षेत्रफल 2016-17 के अंतर्गत में कितना है 3.80% हो गया। अगर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया दो लाख अट्ठाईस हज़ार इक्यानवे हेक्टेयर, कितना हो गया दो लाख अट्ठाईस हज़ार इक्यानवे हेक्टेयर, ठीक है।
आगे बात करेंगे, उसके बाद है कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में कुल परतीय क्षेत्र। 2016-17 के अंतर्गत किया डाटा है, क्या कह रहा है, कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में कुल परतीय क्षेत्र Uttarakhand के अंतर्गत पे कितना है, भूमि बंदोबस्त के अंतर्गत पे जो किया गया था 2.50% है। अगर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया, एक लाख पचास हज़ार सत्रह हेक्टेयर। कितना हो गया, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, ठीक, कितना हो गया एक लाख पचास हज़ार सत्रह हेक्टेयर। यहाँ पर क्या हो गया, कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल में कुल परतीय क्षेत्रफल, ठीक है। इसी के अंतर्गत से एग्जामिनर क्वेश्चन रिलेट कर सकता है। आगे बात करेंगे राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल का कृषि योग्य बेकार भूमि 2016-17 के अंतर्गत जो ये डाटा प्रोवाइड किया गया कितना है, 5.30% अगर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया, तीन लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी हेक्टेयर। कितना हो गया, तीन लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पंद्रह हेक्टेयर, ठीक है। ध्यानपूर्वक नोट कीजिएगा, सत्रह पढ़ा जाता है, ठीक है। सेवन जीरो को क्या पढ़ा जाता है, सत्तर पढ़ा जाता है, और वन सेवन को क्या पढ़ा जाता है, सत्रह पढ़ा जाता है, ठीक है। थोड़ा सा क्योंकि ये करेक्शन करने का टारगेट यही है कि आप अगर हिंदी ग्रामर भी इसके अंतर्गत पे एग्जामिनर क्या करता है, Uttarakhand जीके या कोई भी ऑल इंडिया जीके की आप तैयारी करते हैं या जो भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो वहाँ पर Uttarakhand क्या करता है, हिंदी ग्रामर भी रिलेट कर देता है। तो इस प्रकार की जानकारी आपकी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो बोलने का जो प्रोनाउंसिएशन है आपका वो क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ताकि एग्जामिनर को कन्फ्यूजन न हो सके। आगे बात करेंगे, आगे क्या क्वेश्चन है, राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र का खेती के अलावा अन्य उपयोगों में आने वाली भूमि 2016-17 के अंतर्गत पे यह डाटा प्रोवाइड किया गया है, 3.78% यहाँ पर है। अगर इसी के अंतर्गत पे हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया यहाँ पर, दो लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस हेक्टेयर। कितना हो गया, दो लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ हेक्टेयर, ठीक। जैसे कि मैंने पहले कहा कि कैसे पढ़ते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार लाख, दो लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस हेक्टेयर के अंतर्गत पर राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र का खेती के अलावा अन्य उपयोगों में आने वाली भूमि कितना है, दो हज़ार सोलह सत्रह के अंतर्गत पर दो लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस हेक्टेयर। जो परसेंटेज की बात करें तो three point seven eight percent यहाँ पर हो गया। आगे बात करेंगे, आगे क्या है क्वेश्चन, राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र का शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल दो हज़ार सोलह क्षेत्र के अंतर्गत जो ये है डाटा है, और अगर इसी के अंतर्गत की परसेंटेज की बात करें तो कितना हो गया यहाँ पर ग्यारह दशमलव पाँच दो, eleven point five two percent हो गया। अगर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया, छः लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ बासठ हेक्टेयर के अंतर्गत पे क्या है Uttarakhand राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल का शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल कितना हो गया, छः लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ बासठ हेक्टेयर। कितना परसेंट है टोटल परसेंटेज का, eleven point five two percent हो गया। आगे बात करेंगे, आगे है राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र का एक से अधिक बार बोया क्षेत्रफल। 2016-17 के अंतर्गत की बात कही जा रही है। टोटल परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पर लिखा गया है सिक्स पॉइंट फाइव टू, छः दशमलव पाँच दो परसेंट हो गया। अगर इसी के अंतर्गत पर हेक्टेयर की बात करें तो कितना हो गया, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है तीन लाख इक्यानवे हज़ार दो सौ तैंतालीस हेक्टेयर क्या है राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्र का एक से अधिक बार बोया क्षेत्रफल। ठीक, समझ गए होंगे। आगे बात करेंगे राज्य के कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में से ग्यारह पर्वतीय जिलों का भाग कितना है, sixty third point five nine. क्या हो गया, राज्य के कुल शुद्ध बोया गया जो भी क्षेत्रफल है इसके अंतर्गत पे क्या कह रहा है, राज्य के कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में से ग्यारह पर्वतीय जिलों का भाग कितना है, तिरसठ दशमलव पाँच नौ परसेंट है। ठीक, एग्जामिनर क्वेश्चन रिलेट कर सकता। आगे बात करेंगे राज्य के कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में से दो मैदानी जिलों का भाग कितना हो गया, छत्तीस दशमलव चार एक। क्या हो गया, वापस रिपीट करते हैं, राज्य के कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में से दो मैदानी जिलों का भाग कितना है, छत्तीस दशमलव चार एक परसेंट हो गया। ठीक है, ये छत्तीस दशमलव इकचालीस नहीं पढ़ते आप, इतना करेक्शन कीजिएगा, छत्तीस दशमलव क्या पढ़ते हैं, फोर एक चार एक ऐसे पढ़ा जाता है। ठीक, आगे बात करेंगे राज्य के कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्र में से कुमाऊं व गढ़वाल क्षेत्र में क्रमशः क्या है, देखिए दो दो एक साथ दो क्वेश्चन है साथ पर यहाँ पर रिलेट कर दी गई है। राज्य में कुल शुद्ध बोए गए क्षेत्रफल में से कुमाऊं का क्षेत्रफल जो भी है क्षेत्र में क्रमशः कितना है, उनपचास दशमलव तिरसठ परसेंट हो गया और गढ़वाल के अंतर्गत पे कितना हो गया, पचास दशमलव सैंतीस परसेंट, थ्री सेवन परसेंट हो गया। कितना हो गया, उनपचास दशमलव सिक्स थ्री हो गया। और दूसरा कितना हो गया, गढ़वाल के अंतर्गत का क्षेत्र क्या है, क्षेत्र में जो कि इसके अंतर्गत पे क्या हो गया, क्रमशः पचास दशमलव तीन सात हो गया। आगे बात करेंगे, आगे का क्वेश्चन है राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम वन भूमि क्षेत्रफल वाले जिले कौन से? राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम वन भूमि वाले क्षेत्रफल वाले जिले कौन से? उत्तरकाशी और हरिद्वार हो गया। कौन कौन से हो गए? उत्तरकाशी और हरिद्वार हो गया। बात करेंगे, वापस रिपीट करते हैं, राज्य के अंतर्गत में सर्वाधिक व सबसे कम, ठीक है, सर्वाधिक वाला कौन सा है? उत्तरकाशी। एग्जामिनर इस प्रकार से क्वेश्चन रिलेट कर सकता है कि राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले वन भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो आपका आंसर क्या रहेगा, उत्तरकाशी रहेगा। और सबसे कम भूमि, सबसे कम वन भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया, हरिद्वार हो गया। उत्तरकाशी के क्षेत्रफल, उत्तरकाशी सबसे पहले की बात करें तो 1960 पर यह बना था, ध्यानपूर्वक आप नोट डाउन कीजिएगा, 1960 पर उत्तरकाशी बना था। उत्तरकाशी का जो हेडक्वार्टर मुख्यालय है डिस्ट्रिक्ट का, उत्तरकाशी के अंतर्गत पर स्थित है। और उत्तरकाशी का टोटल क्षेत्रफल eight zero one वर्ग किलोमीटर है। उत्तरकाशी Uttarakhand का सेकंड नंबर का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। पहले नंबर का कौन सा है? चमोली है। उसका क्षेत्रफल कितना है? 8030 वर्ग किलोमीटर है। चमोली का हेडक्वार्टर गोपेश्वर है। आगे आएगा तो उसी रूप से अभी हम डिस्कस करेंगे। और सबसे कम वन भूमि वाला क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? हरिद्वार हो गया। ठीक है, हरिद्वार की बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठासी में बना था। हरिद्वार के अंतर्गत की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर हरिद्वार के अंतर्गत पर ही स्थित है। हरिद्वार का टोटल क्षेत्रफल कितना है? तेईस साठ वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पर हरिद्वार फैला हुआ है। आगे बात करेंगे राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम ऊसर भूमि क्षेत्रफल वाले जिले कौन कौन से हैं? चमोली और नैनीताल। देखिए दो क्वेश्चन यहाँ पर भी रिलेट किया गया है। ठीक, पहले नंबर की बात करें तो राज्य में सर्वाधिक सबसे अधिक भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? चमोली है। और सबसे कम, सॉरी वापस रिपीट करते हैं, राज्य में सर्वाधिक ऊसर भूमि क्षेत्रफल वाला जिला चमोली है और राज्य में सबसे कम ऊसर भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया? नैनीताल हो गया। जैसे कि मैंने पहले कहा कि नैनी जो चमोली डिस्ट्रिक्ट है 1960 पर चमोली डिस्ट्रिक्ट बना था। चमोली का हेडक्वार्टर गोपेश्वर पर स्थित है। चमोली का टोटल क्षेत्रफल 8030 वर्ग किलोमीटर है। ठीक, इतने सारे क्वेश्चन है यहाँ पर के अंतर्गत पे क्या हो जाता है, एग्जामिनर रिलेट कर जाता है। Uttarakhand का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट यही चमोली है, जैसे कि मैंने पहले मैप पर भी बताया था, वापस बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद की बात करें तो चमोली कौन से मंडल के अंतर्गत पर स्थित है? Uttarakhand के अंतर्गत पे गढ़वाल मंडल पर भी स्थित है। अगर इसी के अंतर्गत की बात करें तो जो यह नैनीताल है, नैनीताल की बात करें तो अब नैनीताल कब बना था? अठारह सौ इक्यानवे में। देखिए कब बना था? अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में नैनीताल बना था। और नैनीताल का हेडक्वार्टर नैनीताल के अंतर्गत पर स्थित है। नैनीताल का टोटल क्षेत्रफल फोर टू फाइव वन, चार हज़ार दो सौ इक्यावन वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पे क्या हुआ है? नैनीताल फैला हुआ है। इतने सारे क्वेश्चन है यहाँ पर से रिलेट हो गई। आगे बात करेंगे राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम प्रति भूमि क्षेत्रफल वाले जिले। देखिए राज्य में सर्वाधिक प्रति भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया? पौड़ी गढ़वाल हो गया। और राज्य के अंतर्गत में सबसे कम प्रति भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया? रुद्रप्रयाग हो गया। पौड़ी गढ़वाल की बात करें तो 1840 ईस्वी के अंतर्गत पे पौड़ी गढ़वाल बना था और पौड़ी गढ़वाल का हेडक्वार्टर पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पर स्थित है। और पौड़ी गढ़वाल के टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो कितना है? फाइव थ्री टू नाइन, पाँच हज़ार तीन सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पे पौड़ी गढ़वाल फैला हुआ है। आगे बात करेंगे रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग कब बना था? उन्नीस सौ सत्तानवे में बना था। मैं बताऊंगा अभी आगे आने वाले वीडियो के अंतर्गत में मैं ये भी बताऊंगा कि वैसे तो मैंने डिटेल बताया, लेकिन कौन सा डिस्ट्रिक्ट किस डिस्ट्रिक्ट से टूट कर अलग बना, ये थोड़ा सा कुछ डिस्ट्रिक्टों के अंतर्गत आपको कन्फ्यूजन होगा। तेरह डिस्ट्रिक्टों के अंतर्गत में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, फिर भी कुछ टॉपिकों के बीच में कुछ कुछ तो मैं आपको रिलेट करते रहता हूँ। एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा ताकि आप आसान शब्दों में उसके अंतर्गत पे समझ सके। पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत पे जैसे कि हमने पहले बता दिया है, वापस अब क्या कर रहे हैं, रुद्रप्रयाग के बारे में हम जान लेते हैं। रुद्रप्रयाग उन्नीस सौ सत्तानवे में बना था। रुद्रप्रयाग का हेडक्वार्टर रुद्रप्रयाग के अंतर्गत पर स्थित है। रुद्रप्रयाग का टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो कितना है यहाँ पर? उन्नीस सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर, one nine eight फोर क्या है, रुद्रप्रयाग का क्षेत्रफल है। आगे बात करेंगे, आगे है राज्य में सर्वाधिक व सबसे कम चरागाह भूमि क्षेत्रफल वाले जिले। दो क्वेश्चन एक साथ रिलेट कर रहा है यहाँ पर, सर्वाधिक और सबसे कम के लिए। अगर इसी के अंतर्गत की बात करें तो राज्य में सर्वाधिक चरागाह भूमि क्षेत्रफल वाला जिला पिथौरागढ़ हो गया और सबसे कम चरागाह भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया, ऊधम सिंह नगर हो गया। दोनों कहाँ पर स्थित है, कुमाऊं मंडल के अंतर्गत पर स्थित है। पिथौरागढ़ की बात करें तो पिथौरागढ़ कब बना था, उन्नीस सौ साठ पर बना था और पिथौरागढ़ का हेडक्वार्टर पिथौरागढ़ के अंतर्गत है। पिथौरागढ़ का टोटल क्षेत्रफल सेवन जीरो नाइन जीरो वर्ग किलोमीटर स्थित हो गया। और अगर उधम सिंह नगर की बात करें तो उधम सिंह नगर उन्नीस सौ पचानवे पर बना था और उधम सिंह नगर का जो हेडक्वार्टर है रुद्रप्रयाग है, मुख्यालय जिसे कहेंगे। उधम सिंह नगर का टोटल क्षेत्रफल कितना है, टू फाइव फोर टू वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पर क्या है, उधम सिंह नगर फैला हुआ है। आगे बात करेंगे सर्वाधिक व सबसे कम शुद्ध बोए गए भूमि क्षेत्रफल वाले जिले कौन कौन से, उधम सिंह नगर और चंपावत। देखिए क्या कह रहा है, सर्वाधिक व सबसे कम। देखिए सर्वाधिक शुद्ध बोए गए भूमि क्षेत्रफल वाला जिला तो उधम सिंह नगर हो गया और सबसे कम शुद्ध बोए गए भूमि क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो गया, चंपावत हो गया। उधम सिंह नगर के अंतर्गत की बात करें तो जैसे मैंने पहले बताया उन्नीस सौ पचानवे में उधम सिंह नगर बना और उधम सिंह नगर का हेडक्वार्टर रुद्रप्रयाग रुद्रपुर के अंतर्गत है। उधम सिंह नगर का टोटल क्षेत्रफल पच्चीस बयालीस है, टू फाइव फोर टू वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत पे उधम सिंह नगर फैला है। अगर चंपावत की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तानवे पर चंपावत बना था। चंपावत का हेडक्वार्टर चंपावत के अंतर्गत पर स्थित है। चंपावत का टोटल क्षेत्रफल सत्रह सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर है, जो Uttarakhand क्या क्या है, सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। ठीक, उसके बाद कौन सा है, रुद्रप्रयाग सेकंड नंबर का Uttarakhand का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। आगे बात करेंगे, आगे है स्वतंत्रता पूर्वक ब्रिटिश काल में राज्य में कुल भूमि बंदोबस्त हुआ ग्यारह हुए, जो ब्रिटिश काल का पहला भूमि बंदोबस्त हुआ। ठीक है, ग्यारह भूमि बंदोबस्त हुए, ब्रिटिश काल का पहला भूमि बंदोबस्त हुआ। कब हुआ, अठारह सौ पंद्रह में कुमाऊं में गार्डनर के नेतृत्व में और अठारह सौ सोलह में गढ़वाल में ट्रेल के नेतृत्व में। देखिए पूछ सकता है कि स्वतंत्रता पूर्ण ब्रिटिश काल में राज्य में कुल कितने भूमि बंदोबस्त हुए, तो ग्यारह हुए और पहला भूमि बंदोबस्त कुमाऊं के अंतर्गत पर अठारह सौ पंद्रह और गढ़वाल के अंतर्गत पर अठारह सौ सोलह और गढ़वाल के अंतर्गत पे कौन था, किसका नेतृत्व में, गार्डनर के नेतृत्व पर और गढ़वाल के अंतर्गत पर ट्रेल के नेतृत्व पर हुआ था। जैसे कि मैंने पहले भी पुराने फर्स्ट जो पार्ट फर्स्ट है उसके अंतर्गत पर आपको बताया। आगे बात करेंगे ब्रिटिश काल का सबसे महत्वपूर्ण सातवां भूमि बंदोबस्त था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सातवें नंबर का जो भूमि बंदोबस्त है कब हुआ था, अठारह सौ तिरसठ से लेकर अठारह सौ तिहत्तर का था। इसे विकेट बंदोबस्त भी कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन रिलेट कर सकता है कि विकेट बंदोबस्त कौन से नंबर को कहा जाता है, तो सातवें नंबर का वो कब हुआ था, अठारह सौ तिरसठ से लेकर तिहत्तर के बीच में होता है, सेवेंटी थर्ड पर हुआ था। भूमि को पांच वर्गों में बांटा गया था। और ब्रिटिश काल का अंतिम ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त, देखिए इसके साथ यहाँ पर क्वेश्चन रिलेट हो गया। ब्रिटिश काल का अंतिम भूमि ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त का हुआ था 1928 में हुआ था, केवल गढ़वाल में इबटसन के नेतृत्व पर इसको किया गया था। मैंने पहले भी बताया, वापस रिपीट करने का टारगेट, जैसे कि मैं बार बार आपको कहता हूँ कि वीडियो के साथ में आपको क्या करना है, कंप्लीटली रूप से याद करना और बार बार रिविजन होगा तो आप क्या कर सकेंगे, इसको आसान शब्दों पर याद कर सकेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन है एक साथ क्या हो जाती है, रिलेट हो जाते हैं, ठीक, समझ गए होंगे। और उसके स्वतंत्र भारत का जैसे कि मैंने पहले भी बता दिया, यहाँ पर आ गया जैसे क्वेश्चन देखिए आ ही गया खुद ही। स्वतंत्र स्वतंत्रता के बाद का पहला भूमि बंदोबस्त का हुआ था 1960 और चौंसठ में हुआ था। उसके बाद क्या हुआ, अब भूमि बंदोबस्त Uttarakhand के अंतर्गत पर नहीं हुआ। उन्नीस सौ इसी के अंतर्गत की बात करें तो अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं, उन्नीस सौ साठ चौंसठ के भूमि बंदोबस्त के अंतर्गत पे क्या हुआ था, यहाँ पर उन्नीस सौ साठ चौंसठ के भूमि बंदोबस्त में कितने एकड़ तक के किसानों को भू राजस्व से मुक्त कर दिया गया, कर दिया गया था, ठीक है, thirteen point two one by eight एकड़ तक, ठीक, कितना कर दिया गया, तेरह दशमलव एक बाई एट एकड़ तक क्या कर दिया गया था उन्नीस सौ साठ चौंसठ के भूमि बंदोबस्त में ए, कितना तेरह दशमलव एक बाई एट एकड़ किसानों को, जो भी एकड़ तक किसानों को भू राजस्व से मुक्त कर दिया गया था, ठीक है। आगे बात करेंगे, वर्तमान में चलाई जा रही है स्वैच्छिक चकबंदी। देखिए अब क्या चल रहा है, यहाँ पर भूमि बंदोबस्त नहीं चल रहा और Uttarakhand के अंतर्गत पे क्या चल रहा है, स्वैच्छिक चकबंदी। आखिर होता क्या है चकबंदी, आप अब रिलेट मत कीजिएगा, ठीक है। भूमि बंदोबस्त के बाद अब क्या हो गया, उन्नीस सौ साठ चौंसठ में स्वतंत्र भारत का हुआ, अब उसके बाद में क्या चलाई जाती है, स्वैच्छिक चकबंदी चलाई जाती है। आगे का क्वेश्चन है, राज्य के गठन से ठीक पूर्व सक्रिय जोतें 9.26 लाख थी, 9.26 लाख थी, लेकिन एबसेंटी लैंड लॉर्ड की दर अधिक होने के कारण सक्रिय जोतें धीरे धीरे घट रही है। क्या हो गया, राज्य के गठन से ठीक पूर्व सक्रिय जोतें 9.26 लाख थी, लेकिन एबसेंटी लैंड लॉर्ड की दर अधिक होने के कारण सक्रिय जोतें धीरे धीरे घट घट रही है, कह रहे हैं, ठीक है। आगे बात करेंगे, खेतों को परती छोड़कर रोजगार की तलाश में बाहर चले जाने वालों को कहते हैं एबसेंटी लैंड लॉर्ड का। खेती को परती छोड़कर रोजगार की तलाश में बाहर चले जाने को कहते हैं एबसेंटी लैंड लॉर्ड, ठीक है। आगे बात करेंगे, कृषि गणना 2005-6 के अनुसार राज्य में जोतों की कुल संख्या का क्षेत्रफल का क्या है, ये देखिए कितना है यहाँ पर, क्या कह रहा है, वापस रिपीट करते हैं। कृषि गणना 2005-6 के अनुसार राज्य में जोतों की कुल संख्या व क्षेत्रफल व क्षेत्रफल था, ठीक है। कुल संख्या कितना है ये देखिए, इसके अंतर्गत की बात करें नौ लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ चौवन हो गया, ठीक है। अगर क्षेत्रफल था, क्षेत्रफल की बात करें तो यहाँ पर कितना हो गया, आठ लाख सैंतालीस हज़ार बारह हेक्टेयर। कितना हो गया? आठ लाख सैंतालीस हज़ार बारह हेक्टेयर के अंतर्गत पर कुल संख्या तो कितना हो गया? नौ लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस हो गया। अगर क्षेत्रफल की बात करें तो कितना हो गया? आठ लाख सैंतालीस हज़ार बारह हेक्टेयर इसके अंतर्गत पर। कृषि गणना दो हज़ार पाँच छः के अनुसार राज्य में जोतों की कुल संख्या व क्षेत्रफल था, दोनों एक साथ क्या कर दिया गया है यहाँ पर एग्जामिनर के लिए, एग्जाम के लिए क्वेश्चन दोनों एक साथ रिलेट कर दिया गया है। आगे बात करेंगे, आगे यहाँ पर कृषि गणना दो हज़ार दस ग्यारह के अनुसार राज्य में जोतों की कुल संख्या व क्षेत्रफल, ठीक। अगर इसी के अंतर्गत पे देखिए कितना है, ये देखिए बात कर रहा है कि कृषि, जो कृषि गणना है दो हज़ार दस ग्यारह के अनुसार राज्य में जोतों की कुल संख्या तथा क्षेत्रफल दोनों, दो क्वेश्चन रिलेट कर दिया गया है। क्या क्या हो गया? नौ लाख एक बारह हज़ार छः सौ पचास हो गया। और इसके अंतर्गत की बात करें तो वो क्षेत्रफल की बात करें तो यहाँ पर कितना हो गया? आठ लाख पंद्रह हज़ार छः सौ बयासी हेक्टेयर हो गया, ठीक है, समझ गए होंगे। आगे का क्वेश्चन है, राज्य के कुल जोतों में एक हेक्टेयर से कम वाले तिहत्तर दशमलव छः पाँच प्रतिशत, एक से दो हेक्टेयर वाले सत्रह दशमलव दो चार प्रतिशत, दो से लेकर चार हेक्टेयर वाले सात दशमलव वन जीरो प्रतिशत और चार से लेकर दस हेक्टेयर वाले one point nine zero percent और दस से अधिक हेक्टेयर वाले क्या है zero point one two percent हो गया, ठीक है। राज्य के कुल जोतों में, ठीक, एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन देखिए रिलेट कर सकता है, यहाँ पर से बहुत सारे क्वेश्चन है, मैंने देखा है कि uksssc ukpsc में यहाँ पर से क्वेश्चन रिलेट कर देता है बार बार पर, तो आप वापस देखिए, वापस रिपीट करते हैं। Uttarakhand राज्य के कुल जोतों में एक हेक्टेयर से कम वाले seventy third point six five percent है, वन पॉइंट वन से लेकर टू हेक्टेयर वाले seventeen point two four percent और टू से लेकर फोर हेक्टेयर वाले सेवन पॉइंट वन परसेंट और फोर से लेकर टेन हेक्टेयर वाले कितना है वन पॉइंट नाइन परसेंट हो गया और टेन से अधिक हेक्टेयर वाले कितना है zero point one two percent है, ठीक है। आगे बात करेंगे कुल जोतों में एक हेक्टेयर भूमि से कम वाले अर्थात सीमांत जोतों का प्रतिशत दो हज़ार दस ग्यारह के अनुसार कितना है seventy third point six five percent है। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा इसको। वापस रिपीट करते हैं, यहाँ पर क्या कहा गया है, कुल जोतों में एक हेक्टेयर भूमि से कम वाले अर्थात सीमांत जोतों का प्रतिशत दो हज़ार दस ग्यारह के अंतर्गत कितना है seventy third point six five percent है, ठीक है। आगे बात करेंगे, आगे का क्वेश्चन है यहाँ पर दो हज़ार पाँच और छः के अनुसार राज्य में समस्त जोतों का औसत का आकार कितना है ज़ीरो पॉइंट दो हज़ार पाँच और छः के अनुसार राज्य में समस्त जोतों का औसत आकार कितना है ज़ीरो पॉइंट नाइन टू हेक्टेयर है, ठीक, समझ गए होंगे। आगे बात करेंगे, आगे है दो हज़ार दस और ग्यारह के अनुसार राज्य में समस्त जोतों का औसत आकार कितना है ज़ीरो पॉइंट एट नाइन हेक्टेयर हो गया। आगे आगे के दो लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर मैं राज्य में भू अभिलेखकों का कंप्यूटरीकरण किया गया। कब किया गया? देवभूमि नामक सॉफ्टवेयर से। देखिए कि सॉफ्टवेयर का नाम पूछ सकता है तो Uttarakhand को देवभूमि कहा जाता है। देवभूमि नामक सॉफ्टवेयर से किया गया, राज्य में भू अभिलेखकों का कंप्यूटरीकरण किया गया। आगे बात करेंगे पारंपरिक स्थानीय भूमि का पैमाना क्या है? नाली या मुट्ठी। अब Uttarakhand के अंतर्गत पे भूमि को किससे नापा जाता है? नाले या मुट्ठी से मापा जाता है। इसी के अंतर्गत से क्या कर सकता है एग्जामिनर आपको क्वेश्चन रिलेट कर सकता है Uttarakhand के अंतर्गत पे भूमि बंदोबस्त। दो पार्टों पर हम वीडियो आपको लेकर आपके लिए लेकर आए। फर्स्ट पार्ट के अंतर्गत पे जो ग्यारह भूमि बंदोबस्त हुए, किस किस के काल में, किस किस के नेतृत्व पर कब कब हुआ और स्वतंत्र भारत का पहला कब हुआ। अब आ, और उसके साथ में जो अब क्वेश्चन एग्जामिनर आपके लिए रिलेट करेगा, इस प्रकार से क्वेश्चन क्या करेगा, अगर भूमि बंदोबस्त संबंधी Uttarakhand संबंधी जो भी क्वेश्चन एग्जामिनर आपके लिए रिलेट कर सकता है। ठीक है, समझ गए होंगे मैप के माध्यम से आसान शब्दों में हमने क्या किया आपको समझाने की कोशिश की। चलिए दोस्तों, आज का कंटेंट हम यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि आज का टॉपिक आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।